हाई एवरिवन वेलकम बैक टू डी एम फिटनेस नूटिशन सीरीज को आगे बढ़ाएंगे और आज हम बात करेंगे मेटाबोलिजम पार्ट टू के उपर पार्ट वन में हमने उसके इंट्रो पे वर्क करा था और उसको कम्प्लीट करा था कि definition, meaning and all description box में उसका link डाल दूगा तो उसके types के उपर आज बात करते हैं जो है anabolism and catabolism सबसे पहले बात करते हैं anabolism के उपर anabolism means smaller molecules को combine करके larger molecules में डालना चीक है लाइक अगर weight training में बात करें तो यह मसल बिल्ड करने में मददकार सिद होता है इसमें जो hormones यूज होते हैं वो होते हैं growth hormone IGF-1 insulin growth factor 1 जिसको हम कहते हैं testosterone and so on हम इसके path phase के उपर भी बात करेंगे आने वाले वीडियो में like जैसे में निकाल था part 3 में crab cycle and all अभी हम सिर्फ anabolism और catabolism के उपर बात कर रहे हैं और जो catabolism अब बात करते हैं catabolism की catabolism क्या होता है इसका just wiser versa होता है reaction इसमें जो बड़े molecules होते हैं वो smaller molecules में breakdown हो जाते हैं वो है building यह है breakdown ऐसे समझे लीजिए आप इसमें muscle of fat catabolism में breakdown होता है इसमें energy energy release होती है उसमें energy store होती है चीक है प्लस इसके जो hormones होते हैं वो include वो करेंगे वो होते हैं glucagon, cortisol and so on है चीक है होग मैंने आपको दोनों में differentiate lemon language में करना चाहा है आपको समझ में आया होगा अगले वीडियो में अपन इसके crab cycle and different energy pathways के उपर बात करेंगे जिससे ATP release होता है चीक है metabolism के third part में हम इस इन सब चीजों पर बात करेंगे hope आपको वीडियो informative और useful लगी होगी until then guys stay strong and keep watching dm fitness लग Hay gonna be cannot p मुझा capital ही में बात करेंगे। और트를 बात करेंगे बात करेंगे I हम बात करेंगे ज़से, इसक्न होगा अभ् tentang Adеля